Hello and welcome to Aditya classes, जहां पे हम इन दिनों वेटेड एग्रीगेटिव इंडिसेस के बारे में बात कर रहे हैं। अब लास्ट वीडियो अगर आपने देखा है तो we talked about Marshall Edgeworth. Weighted indices में हम अल्टीमेटली बात क्या कर रहे हैं कि कौन सी क्वांटिटी को वेट बनाया जाए। ये तो हमने डिसाइड कर लिया कि प्राइस इंडिसेस बना रहे हैं, तो let quantity act as weight, कि भाई कितनी इंपॉर्टेंस देनी है किसी प्राइस को, वो डिपेंड करेगा क्वांटिटी पे। तो लेस्पायर सजेस्टेड क्यू जीरो को आप वेट बना दीजिए, base year method. Paasche suggested given year को बना दीजिए, दैट इज क्यू वन को वेट बना दीजिए। अब मार्शल एजवर्थ को हमने देखा कि उसने कहा कि ना तो क्यू जीरो लिया जाए ना क्यू वन लिया जाए, rather Q zero plus Q one से एक क्वांटिटी बनाई जाए। केली एक स्टिल बेटर कंसेप्ट है क्वांटिटी लेने का। केली सजेस्ट कोई भी क्वांटिटी ले लीजिए आप जो लॉजिकली आपको सही लगती है। फॉर एग्जाम्पल, कभी-कभी हम जब बेस क्वांटिटी लेते हैं या गिवन ईयर की क्वांटिटी लेते हैं, वो हो सकता है किसी कारण से कम या ज़्यादा हो, तो हमारे को मिसलीडिंग रिजल्ट्स मिल सकते हैं। मान लीजिए किसी साल सेल्स अचानक से ड्रॉप हो गई, तो हमारे पास क्या आने लग जाएंगी, वैल्यूज थोड़ी सी वियर्ड आने लग जाएंगी। तो केली सजेस्ट कि आप तो समझदारी से बैठिए, स्टैटिस्टिशियंस को लीजिए, इकोनॉमिस्ट्स को लीजिए, एंड यू डिसाइड अपॉन कि कौन सी क्वांटिटी को हम एज वेट यूज करेंगे। It could be something, it could be anything, it could be 10, it could be 15, it could be 10 plus 15 that is 25, it could be 10 plus 15 का half which is 12.5, it could be 50 कि मैं 50 यूनिट्स इसकी लूंगा स्टैंडर्ड, इसकी लूंगा 45, इसकी लूंगा 30, इसकी लूंगा 75 और इसके लेंगे, ले लेंगे हम 100 यूनिट्स, जो भी आपको समझ में आता है। हाँ, वो ऐसे ही कुछ भी बोली हुई यूनिट्स नहीं होंगी, कोई लॉजिकल ग्राउंड्स होंगे। तो केली सजेस्ट कोई भी क्वांटिटी को हम एज वेट ले सकते हैं, सो लॉन्ग एज वो लॉजिकली रैशनली डिराइव्ड है। हमारे केस के अंदर जब हम एज अ स्टूडेंट इसको सॉल्व कर रहे हैं तो केली का हम क्या फॉर्मूला यूज कर लेते हैं कि Q zero plus Q one का हाफ ले लीजिए। अब मार्शल एजवर्थ में क्या हुआ, उसने दोनों क्वांटिटीज ऐड कर दी, तो दोनों क्वांटिटीज ऐड करने से क्या हो गया, वैल्यूज अल्टीमेटली थोड़ी ज्यादा दिखने लग जाती हैं। तो यहां पे वो ये कह रहे हैं कि ना तो ज्यादा लीजिए ना कम लीजिए, आप एवरेज ले लीजिए। तो फिर से मैं कह रहा हूं, केली सजेस्ट कोई भी क्वांटिटी को हम वेट बना सकते हैं so long as that quantity has been reached upon logically. Deliberations के बाद आई है, कुछ स्टैटिस्टिशियन एक्सपर्ट्स ने बैठ करके वो वैल्यूज निकाली है। एज अ स्टूडेंट हम जनरली क्या ले लेते हैं, केली के केस में क्वांटिटी कौन सी यूज कर लेते हैं, Q zero plus Q one upon two. जो मार्शल एजवर्थ ने कहा था कि Q zero plus Q one लेंगे, केली सजेस्ट उसका हाफ ले लीजिए, क्योंकि क्यों एग्जैजरेट करें हम वैल्यूज को, ये दो वैल्यूज को ऐड कर देंगे तो वो ऑब्वियसली ज्यादा दिखने लग जाएंगी। तो you take average of both, ये केली का आइडिया है। तो इसका मतलब इस बार भी हम क्वांटिटी निकालेंगे, लेकिन वो क्वांटिटी क्या होगी, Q zero plus Q one upon two का। हाँ, अगर हम मैथ्स से थोड़े वेल वर्स्ड हैं तो हम देखेंगे कि न्यूमेरिकली कैली की ये क्वांटिटीज लें और मार्शल एजवर्थ की Q is equal to Q zero plus Q one, Q is equal to Q zero plus Q one लें, तो न्यूमेरिकली बिल्कुल सेम रिजल्ट्स आएंगे। क्योंकि होगा क्या, सारी ही वैल्यूज टू से डिवाइड हो जाएंगी, न्यूमरेटर भी टू से डिवाइड हो जाएगा, डिनोमिनेटर भी टू से डिवाइड हो जाएगा, एंड अल्टीमेटली आप वापस कहां पहुंच जाएंगे, सेम वैल्यूज के ऊपर पहुंच जाएंगे। तो numerically they both will give us same results अगर ये क्वांटिटी ले रहे हैं, but conceptually Kelly's concept is more sound कि भाई दोनों वैल्यूज को ऐड करने की जगह दोनों वैल्यूज का एवरेज ले लिया जाए। तो अब इसको सॉल्व करके देखते हैं Q क्या होगा, Q zero plus Q one upon two. इसका मतलब हम पहले Q बनाएंगे which will be an average of Q zero and Q one. Q zero कितना है, ten and fifteen, twenty five, twenty five upon two would be twelve point five, fifteen and twenty is thirty five, thirty five का हाफ हो जाएगा सेवनटीन पॉइंट फाइव अपॉन टू कर रहे हैं हम। Twelve plus fifteen is twenty seven, twenty seven का हो जाएगा थर्टीन पॉइंट फाइव, फोर्टी फाइव का हो जाएगा twenty two point five. I am adding them and dividing them by two. Fifty and sixty is hundred and ten, इसका हो जाएगा फिफ्टी फाइव। फाइन, तो ये हमारे लिए क्वांटिटी हो गई। अब शुरू से जब से वेटेड इंडिसेस हम देख रहे हैं, कहीं ना कहीं लड़ाई सारी ये है कि क्वांटिटी क्या होगी जो वेट बनाएंगे। इस बार ये क्वांटिटी होने वाली है। इंडेक्स अगर हम बनाएं kelly's index, तो वो क्या हो जाएगा, हमेशा डिजाइन तो हमारा यही रहता है, sigma P Q upon sigma P Q multiplied by hundred. अब जीरो वन है तो बेस क्वांटिटी कितनी है जीरो, और कंपेयर्ड क्वांटिटी कितनी है, ये गिवन क्वांटिटी कितनी है, गिवन ईयर की, sorry given year price is P one और base year price is P zero, और क्वांटिटी कौन सी आने वाली है जो हमने फाइंड आउट की है। ये हो गया हमारा kelly's index. तो यहाँ क्या क्या चाहिएगा हमारे को, P one Q and P zero Q. तो अब इनको फाइंड करते जाते हैं और आगे बढ़ते हैं। P one Q, P one Q twelve point five multiplied by four, ये हो जाएगा fifty, fifty. Seven point five multiplied by seven, P one Q कर रहे हैं हम, seventeen point five multiplied by seven, seventeen point five multiplied by seven, ये हो गया one twenty two point five. Thirteen point five and nine, thirteen point five multiplied by nine, it is one twenty one point five. Twenty two point five into nine, twenty two point five into nine, ये हो गया 202.5, 22.5 multiplied by 9. Last one is 55 into 9, 55 multiplied by 9 हो जाएगा ये 495। इसका अगर हम टोटल देखें तो कितना आ रहा है 991.5। और अगर आपको याद है मार्शल एजवर्थ का भी आपने वीडियो देखा है अभी थोड़ी देर पहले, तो उसके अंदर क्या वैल्यू आ रही होगी, 1983 आ रही थी हमारी। तो ये हमने बात ही की थी कि सिंपली क्या करेगा, हाफ कर देगा उन वैल्यूज़ को। तो 1983 की जगह कितना आ गया, 991। इन एनी केस हम तो अभी कैली का फॉर्मूला कर रहे हैं, तो will concentrate on Kelly's values. P zero Q, P zero multiplied by Q, 12.5 multiplied by 3, 37.5, 17.5 multiplied by 5, 17.5 multiplied by 5, 87.5. Then there is 13.5 multiplied by 7, 13.5 multiplied by 7, 94.5 हो जाएगा। Then we have 22.5 multiplied by 8, 22.5 multiplied by 8, 180. And last is 55 multiplied by 11, multiplied by 11, 605. इसको देखें तो ये कितना आ रहा है, 1004.5। तो यहाँ पे हम निकाले Kelly's index, P one Q, it will be 991.5 upon 1004.5 multiplied by 100. कितना आ जाएगा ये, 991.5 divided by 1004.5. This will be 98.706. तो this is Kelly's index, जहां पे हमने क्वांटिटी कौन सी यूज कर ली, Q zero plus Q one. कोई और क्वांटिटी गिवन होती तो यहाँ Q की वैल्यूज वो आ जाती। कंसेप्चुअली यही रहना था, P one Q upon P zero Q. अगर यहाँ पे कुछ 12, 15, 40 कुछ भी दिए हुए होते तो हम उस क्वांटिटी को यूज कर लेते। बट एज अ स्टूडेंट अगर हमारे को कुछ नहीं दिया हुआ है तो हमारे लिए ये फॉर्मूला है। कैली के लिए क्या करेंगे हम, एवरेज ले लेंगे दोनों क्वांटिटीज का। So this was it about Kelly's index. अगली बार जब हम मिलते हैं तो कुछ और इंडेक्सेस देखते हैं। Thanks for watching, bye bye, take care.